दक्षिनी दिल्ली के अमबेडकर नगर में 15 अगस्त की शाम एक शक्स की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी थत्यारें मौके से फरार हो गए थे थत्यारों को महज 22 घंटे 4 मिनट में ही स्पेशल स्टाफ पुलिस की टीम ने धर दबोच लिया गिरफतार आरोपियों की पहचान शकील उर्फ मोना और संजे के रूप में हुई है दोनों दक्षनपुरी अंबेडकर नगर के रहने वाले हैं गिरफतार आरोपियों के अनुसार हत्या की वज़य पुराना जगड़ा था उसी का बदला लेने के लिए इन्होंने वारदात को अंजाम दिया था 15 अगस्त की शाम को धाना अंबेडकर नगर पुलिस को एक सूचना मिली की दक्षनपुरी के ब्लॉक संख्या साथ नंबर की पुलिया पर एक युवक को गोली मारदी मौके पर पहुची पुलिस ने युवक को पास के बत्रा हॉस्पिटल पहुचाया लेकिन अस्पताल में डॉक्टरों ने युवक को मृतक घोशित कर दिया युवक की पहचान 27 वर्षिय दक्षनपुरी निवासी गौरव के रूप में हुई थी पुलिस को जाच में पता चला कि मृतक गौरव 15 अगस्त की शाम को अपने एक मितर अंकित के घर से लोट रहा था रास्ते में उसको उसका पुराना दोस्ट शकील मिल गया शकील और गौरव का फरवरी माह में किसी बात को लेकर जगड़ा हो गया था दोनों में पुरानी बातों पर कहा सुनी होने लगी इसी बीच विवाद बढ़ गया शकील अपने घर से पिस्टिल लेकर आया और गौरव के उपर तांग कर गोली मार भी गोली मारने के बाद शकील अपने साथी संजे के साथ फरार हो गया था मामले की गंभीरता को देखते हुए और आरोपियों को जल्द से जल्द पकड़ने के लिए साउथ दिल्ली के डी सीपी अतुल कुमार थाकुर ने मामले को दक्षिनी दिल्ली के स्पेशल स्टाफ को सौब दिया एसीपी विजेंदर सिंग की सुपविजिन में स्पेशल स्टाफ के इंस्पेक्टर अतुल त्यागी के नित्रितवर में ASI संज, सिंग ASI धरमेंदर, ASI अनिल कुमार, ASI जोगिंदर, ASI अशोक, हेट कांस्टेबल रमेश, हेट कांस्टेबल संदी, कांस्टेबल अखिलेश, कांस्टेबल संदी, कांस्टेबल अशोक कुमार, कांस्टेबल अनूप मीना, कांस्टेबल पुषपेंदर और कांस्टे टीवी वीडियो फुटेज में दो सस्पेक्ट हाथ में पिस्टल लेकर भागते हुए दिखाई दिये लेकिन पुलिस के सामने अपराधियों को पकड़ने की बहुत बड़ी चुनौती थी क्योंकि अपराधी मौके से हत्या करके फरार हो चुके थे जांच टीम ने मुकबिर पुत्र धर्म पाल निवासी दक्षिनपुरी अंबेटकर नगर के रूप में हुई है गिरफतार आरोपियों ने बताया कि मृतक गौरव से पुराना जगड़ा था उसी का बदला लेने के लिए उसकी हत्या की थी गिरफतार शकील पहले से ही अपराधिक गतिविधियों म और एक चाकुब बरामत किया है स्पेशल स्टाफ ने आगे की जाच के लिए दोनों आरोपियों को थाना अंबेटकर नगर पुलिस के हवाले कर दिया है संसनी ओफ इंडिया नेट्वर्क क्राइम कहीं भी और क्रिमिनल किसी भी भेश में हो सकता है रहे हर पल चौकस और सा सब्सक्राइब लाइक और शेर करना न भूलें